हेलो जाहिन चात्रों वेलकम है आप सभी का हमारे यूटूब चेलनल पर दोस्ते यहाँ पर आई टी आई चात्रों के लिए मैं बड़ी अपडेट यहाँ पर लेकर आया हूँ क्योंकि यहाँ पर इतने भी चात्रों का आई टी आई का रिजल्ट आ चुका है दोर 23 का तो फानली वे चात्रों को यह काम करना है तभी आप लोग का मार्क सीट और सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा डिजिटी के दोरा अगर आप लोग यह काम नहीं करते हैं तो आप लोग का सर्टिफिकेट मार्क सीट और जारी नहीं किया जाएगा और आप लोग इंतेजार क करते रह जाएंगे तो आज ही आप लोग यह काम कर लें तभी आप लोग का चुबिस घंटे बाद आप लोग का反र सटीपिकट जारी कर दिये जाए और जो भी चात्रों का रिजल अभी तक नहीं या जा है उनको क्या करना थे ओ भी मैं आप लोग स्टार्ट कर लेते हैं तो फ्रेंड्स आपको कुछ नहीं करना है यह काम करने के साथ पहले आपको अपना जैसे आप लोग रिजल्ट चेक करते हैं वैसे आपको सेम रिजल्ट चेक करना है तो आपको इसके बाद लोग के सामने एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको रोल लंबर फिल करना है इसके बाद आपको एक्जाम सिस्टम चूच करना है तो यहाँ पर मैं रोल लंबर और एक्जाम सिस्टम इसके बाद येर चूच कर लेता हूं तो यहाँ पर देखिए मैं आ चुका है और यहां पर देखिए आप लोग में बता दू कि यहां पर आपका रेजे ग्रिवेंस दिया रहेगा और एक्सेप्ट का बटन दिया रहेगा फानली मैं आपको दिखा दे रहा हूं यहां पर तो देखिए आप लोग के सामने ऐसा कुछ पेज ओपन होगा देखि हो जाएंगे लेकिन आप लोग को फिर भी फेल कर दिया गया है तब आप लोग रहेजे ग्रिवेंस करके अपना कौपी रिचेकिंग करवा सकते हैं ठीक है और आप लोग का ओनलाइन कापी रिचेकिंग होगा और इसके बाद अगर आप लोग का लग रिजल्ट सही है आप लोग अच्छे सपास हो चुके हैं तो आप लोग एक्सेप्ट रिजल्ट कर लिजेगा अन्य था आप लोग का मार्क सीट और सर्टिफिकेट जारी नहीं किये जाएंगे और इसके बाद देखिए आप आप लोग का जब रिजल्ट एक्सेप्ट करेंगे तब आप लोग ए यहाँ पर देखिए आप लोग का दिया रहेगा कॉंग्राइचुलेशन योर मार्क सी सर्टिफिकेट विल बी ऑविलेबल 24 हावर्स यहाँ पर 24 गंटे बाद आप लोग का मार्क सी सर्टिफिकेट जारी कर दिये जाएंगे और भी मैं आप लोग को नोटिस दिखा दे रह लेंगे तो आप लोग नकापी रिजिगेंग् करवाकिए अपना फीर सुधार करवा सकते हैं लेकिन आप लोग एक्सेप्ट कर लेंगे तब आप लोग अपना कूईस्टन भी चेक कर सकते हैं और आप लोग का सेर्टिफिकेट मार्क सांग स सुपमिट करते आं आप लोग का answer seat आपके mobile phone में आ जाएगा ठीक है और देखिए जो भी छातर आपकर accept कर लिए है तो उनका जो mark seat है उस certificate कब तक आएगा तो देखिए यहाँ पर आप लोग का बताया गया है कि 72 hours में आप लोग अगर accept नहीं करेंगे तब आप लोग का already accepted हो जाएगा ठीक है और जो भी छातर ग्रिवेंस करना चाहते हैं तो आज ही आप लोग ग्रिवेंस कर लिजिए क्योंकि आपका आपका छे तारीक के बाद आप लोग का ग्रिवेंस नहीं किया जाएगा यहाँ पर आप लोग फानी देख पार इन cases neither accepting not grievance filled by 6 January 22 यहाँ पर आप लोग का दिया गया ह है वह आपका 15 देश के बाद आप लोग का जारी कर दिये जाएगा क्योंकि एह आप लोग का लगबग 15 दिन के बाद आप लोग का marksit certificate जारी कर दे जाएंगे और आप लोग 15 दिन के बाद ही अपना डाउनलोड कर पाएंगे marksit और certificate ठीक है तो जो भी छात्र का result आ चुका ह वे चात्रे 15 दिंग का इंतेजार करिए आप लोग का मार्सिस सर्टिफिकेट आ जाएगा और कैसे आपको डाउनोड करना है जैसे आप लोग का जारी होता है वैसे मैं आपको बीडियो प्रवाइड कर दूँगे आपको डाउनोड कर लीजिए और जो भी चात्रे अपना रि 26 फरवरी 2023 से स्टार्ट कर दी जाएंगे धन्यवाद